ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल नेति।
मित्रों, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल एक विशेष श्रृंखला हम चला रहे हैं जो कि यंत्रों पर आधारित है। उसी विशेष श्रृंखला में आज बात करते हैं श्री हनुमान यंत्र की। हनुमान जी इस धरती के जागृत देवता माने जाते हैं। कार्य में आने वाली बाधाओं को दूर करने के लिए, काले जादू और टोने टोटके के निवारण के लिए श्री हनुमान यंत्र की स्थापना की जाती है। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए श्री हनुमान यंत्र की स्थापना रामबाण उपाय है। इस यंत्र की मदद से आप हनुमान जी की कृपा शीघ्र ही प्राप्त करते हैं। किसी भी नए कार्य की शुरुआत के पहले कार्य स्थल पर हनुमान यंत्र की स्थापना करने से कार्य में सफलता प्राप्त होती है। हनुमान जी के यंत्र की स्थापना किसी भी मंगलवार को की जा सकती है। जिस मंगलवार को यंत्र की स्थापना करनी हो, उस मंगलवार प्रातःकाल उठकर स्नानादि से पवित्र हुआ जाता है। फिर पूजा स्थल में पूर्व दिशा की तरफ एक चौकी की स्थापना की जाती है। फिर उसके ऊपर लाल वस्त्र बिछाया जाता है। इस वस्त्र पर श्री हनुमान यंत्र को स्थापित किया जाता है। यंत्र के सामने घी का दीपक प्रज्वलित किया जाता है। फिर स्वयं भी लाल रंग के आसन पर बैठकर यंत्र को गंगाजल या कच्चे दूध से अभिमार्जित किया जाता है। फिर 11 या 21 बार ओम हम हनुमते रुद्रात्मकाय हुम फट स्वाहा का जप करना चाहिए। तत्पश्चात हनुमान जी से मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करनी चाहिए। इस यंत्र को गले में धारण कर सकते हैं या बटुए में भी रख सकते हैं। समस्त कष्टों के निवारण के लिए हनुमान यंत्र की साधना एक रामबाण उपाय है। यदि किसी जातक की कुंडली में मंगल या शनि दोष है तो यह यंत्र उसके बुरे प्रभावों को दूर कर देता है। हनुमान यंत्र को स्थापित करने से नेतृत्व गुण को प्रोत्साहन मिलता है। इस यंत्र को स्थापित करने से जीवन में सफलता, शक्ति और समृद्धि आती है। हनुमान यंत्र को स्थापित करने से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है और सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है। मित्रों,
हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।